भविष्य के सभी अध्यापक साथियों का DK gupta चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं आपका योगेश सर और पर्यावरण अध्ययन में अगली वीडियो में आपके लिए लेकर आ गया हूं। ये वीडियो आज की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं कि जो मैंने आपको कल बताई थी बात कि दिसंबर 2019 में जो वन रिपोर्ट है वो प्रकाशित की गई थी, तो उसी वन रिपोर्ट में मैं आज आपको बताने वाला हूं कि सबसे ज़्यादा जंगल किस राज्य में है, दूसरे स्थान पर कौन है, तीसरे स्थान पर कौन है, सबसे कम कहां पर है, इसके अलावा सर्वाधिक वृद्धि किसने करी है, इसके अलावा वनों का सर्वाधिक घनत्व किस राज्य में है। तो कुछ रिपोर्ट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा, ठीक है, और मैं कई सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके साथ शेयर करूंगा। और आज की वीडियो थोड़ी सी छोटी होने वाली है क्योंकि प्रश्नों को मैंने इसमें नहीं रखा है। प्रश्न में मैं लेकर आऊंगा इस वीडियो के अगली वीडियो में, जब मैं आपको जंगल यानी कि वन पढ़ाऊंगा उसमें लेकर आऊंगा। अभी मैं आपको केवल जो वन संबंधी रिपोर्ट प्रकाशित की गई है केवल वही बताऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आप हमसे फेसबुक पर जुड़ सकते हैं, DK gupta 1122 आपको सर्च करना है। इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं आप, टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं और इसके अलावा प्ले स्टोर से आप DK academy official app को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर वन रिपोर्ट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। कल मैंने आपको बताया था कि जो वन रिपोर्ट है वो भारत की कब प्रकाशित की गई थी, दिसंबर 2019 में। अच्छा, इसकी जो डेट है वो याद कर लीजिए कि इसको 30 दिसंबर 2019 को भारत में वन रिपोर्ट को प्रकाशित किया गया था, ठीक है। और इसको प्रकाशित करवाने का श्रेय जाता है भारतीय स-, वन सर्वेक्षण विभाग को, ठीक है। फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया ही करवाता है, ठीक है। और इसके अलावा या इसको, अ, किया गया था प्रकाशित 30 दिसंबर 2019। आप मान सकते हैं कि 2020 में इसको प्रकाशित किया गया। अब आपसे प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि भारत जो वन रिपोर्ट है वो कितने वर्ष बाद प्रकाशित की जाती है, तो 2 वर्ष के अंतराल पर। अब आप समझ सकते हैं कि 2019 में की गई है तो इससे पहले 2017 में की गई होगी। अभी जो इसकी रिपोर्ट है वो 2021 में प्रकाशित की जाएगी, ठीक है। तो भारत वन रिपोर्ट प्रत्येक 2 वर्ष बाद प्रकाशित की जाती है। अभी हाल ही में 30 दिसंबर 2019 को यह प्रकाशित की गई है, ठीक है। अब इसमें ये प्रकाशित की गई कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं कि देश में कुल वनों का आच्छादित क्षेत्र कितना है, यानी कि जो पूरा हमारा कंट्री है उसमें कितने प्रतिशत भूभाग पर वन है, जंगल है, वो आपको बताना है, ठीक है। तो इसका जो फिगर है वो है 8,07,276 प्रति वर्ग किलोमीटर या फिर 8,07,276 किलोमीटर स्क्वायर।
ठीक है, इतने क्षेत्रफल पर क्या है, भारत में वन है। अच्छा, एक चीज और मैंने आपको बताई थी, 24.4% भाग पर हैं। कल मैंने आपको बताया था कि पूरा इंडिया का जो नक्शा है उसके पूरे भूभाग में जितना भी 24% हिस्सा है, 24% हिस्से पर क्या है, वन है। वन यानी कि पेड़ पौधे और वृक्ष जंगल सब कुछ है। ठीक है, अब यहाँ पर अगला पॉइंट देखिए, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि कुल भौगोलिक क्षेत्र का वनावरण कितना है, 21%। इसका मतलब यह है कि जो वन आवरण है यानी कि जंगल वाला आवरण है वो कितना है, तो कुल 21% क्षेत्रफल पर जंगल है। और टोटल अगर बात करी जाए कि जैसे हम जो भी फसलें वगैरह करते हैं, जो भी पेड़ पौधे हमारे आसपास लगे रहते हैं, उसको मिलाकर है 24.4%। अच्छा, 24.4%, अगर आपको 24.5% दिख जाए तो ऐसा मत बोलिएगा कि 24.4 ही पढ़ाए हमने, ठीक है। तो 24.4 हो या फिर 24.5 हो, ठीक है, एक ही बात है। तो आप याद रखेंगे टोटल कितने परसेंट पर है जंगल वन है जो वो है 24% पे। कुल भौगोलिक क्षेत्र पर वनावरण कितना है यानी कि जंगल कितने पर है। हम तो बात कर रहे थे वन की वन में, मतलब हम पेड़ पौधों की बात कर रहे हैं, फसलों की बात कर रहे हैं, जैसे कई सारी फसल उगाई जाती है, अमरूद की फसल है, ठीक है, केले की फसल है, तो वो सारी फसलों को मिलाकर है 24%। इसके अलावा जंगलों की बात करें कि जंगल जंगल कितने हैं, तो वो है दोस्तों 21.67%। भारत में जंगल कितने प्रतिशत हैं, 21.67%। अगर आपसे पूछ ले कि वृक्ष कितने हैं, यानी कि जंगलों को छोड़ दिया जाए, अगर हम जंगलों को छोड़ देते हैं और केवल ये देखते हैं कि हमारे जो आसपास पेड़ पौधे हैं और जो हम फसलें करते हैं। अब देखिए यहाँ पर फसल का मतलब ये है कि आपने अमरूद की फसल करी, आपने केले की फसल करी, वो फसल मानी जाएगी लगभग दो साल तक चले। अब ऐसा नहीं होगा गेहूं की फसल आपने करी तो गेहूं की फसल तो जब तक वो रिपोर्ट आएगी दो साल बाद तो तब तक तो चार बार हो चुकी है गेहूं की फसल, तो वो इसमें काउंट नहीं करी जाती है। केवल वृक्षों की अगर बात करें कि इंडिया में कितने प्रतिशत भूभाग पर वृक्ष हैं, यानी कि जो नॉर्मल पेड़ पौधे हैं जंगलों को छोड़कर, तो वो है 2.89%। याद रखेंगे कितना है, 2.89%। अच्छा, अब यहां पर बात कर लेते हैं कि सबसे पहली जो रिपोर्ट है वो 2017 में लाई गई थी, तो 2017 में, फिर उसके बाद आई है 2019 में। तो 2017 से 2019 तक जो गैप रहा है दो साल का, उसमें भारत में जो वन है उनकी संख्या कम हुई है या फिर हमने और ज्यादा वृक्ष लगाए हैं, यानी कि स्थिति में सुधार आया है। तो उसमें क्या है, तो ये याद कर लिए कि zero point six six five, zero point छह पांच प्रतिशत की दर से क्या है, इतने प्रतिशत जंगल क्या है, वन क्या है, बड़े हैं। यानी कि अगर इसको वर्ग प्रति किलोमीटर में निकाला जाए तो 5188 किलोमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल पर जो जंगल है, जो वन है, वो बढ़ गए हैं, ठीक है, 2017 की तुलना में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है सबसे पहले तो जो भारत की वन रिपोर्ट में प्रकाशित किए गए हैं। याद रखेंगे लास्ट बार की जो वन रिपोर्ट है वो कब प्रकाशित की गई, 30 दिसंबर 2019 को। प्रत्येक दो वर्ष बाद इसको प्रकाशित किया जाता है।
कुल वनों का आच्छादित क्षेत्र कितना है? तो मैंने बताया था 24 प्रतिशत है लगभग लगभग 24 प्रतिशत क्षेत्रफल पर क्या है? वन है। कितना हुआ ये किलोमीटर स्क्वायर में? आठ लाख सात हजार दो सौ छिहत्तर किलोमीटर स्क्वायर। ठीक है, याद रखेंगे। अच्छा, वन कितने हैं, यानी कि जंगल जंगल कितने हैं? तो 21.67 प्रतिशत। और बाकी वृक्ष जो वृक्ष हैं वो कितने हैं? वो हैं 2.89 परसेंट। ठीक है, अब 2017 की तुलना में 2019 में क्या है? 5188 किलोमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल पर जो जंगल है वो ज़्यादा हो गए हैं। ठीक है, इतनी दर से बढ़े हैं, यानी कि 0.65 परसेंट जो जंगल है उसमें वृद्धि हो गई है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, भारत की वन रिपोर्ट है। अब इस टेबल को आपको याद करना है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेबल है, बहुत ज़्यादा स्पेशल है। ठीक है, फॉरेस्ट इंडेक्स है। अब भारत की जो वन रिपोर्ट है उसमें क्या क्या चीज़ें आई हैं वो सारी चीज़ें आप याद कर लीजिए। सबसे पहले सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले राज्य। सबसे पहले मैं डिस्कस कर, करता हूं कि भारत में कौन कौन से राज्य हैं जहां पर सर्वाधिक वन है, सर्वाधिक जंगल हैं। ठीक है, वो बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले नंबर पर आता है दोस्तों मध्य प्रदेश। सबसे पहले नंबर पर क्या आता है? मध्य प्रदेश। इसका मतलब ये है कि सतहत्तर हजार चार सौ बयासी किलोमीटर स्क्वायर में क्या है? मध्य प्रदेश में वन है। जैसे हमने पढ़ा था दो आठ लाख सात हजार दो सौ बासठ, दो सौ छियासठ, तो आठ लाख में से सतहत्तर हजार केवल मध्य प्रदेश में वन है। सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला राज्य जंगल में, वन में कौन सा है? मध्य प्रदेश है। कितना है? याद कर लीजिए, सतहत्तर हजार चार सौ बयासी किलोमीटर स्क्वायर। उसके बाद आता है दोस्तों अरुणाचल प्रदेश, जो भारत का पूर्वी राज्य है, एकदम ऊपर है कोने पे, आप देखना मैप में। अरुणाचल प्रदेश कितने कितने क्षेत्रफल पर इसमें वन है? तो छियासठ हजार छह सौ अट्ठासी, sixty six thousand six hundred eighty eight kilometre square, इतने क्षेत्रफल पर अरुणाचल प्रदेश में वन है। इसके बाद आता है छत्तीसगढ़, जिसको आप नक्सल एरिया कहते हो, नक्सल ज्यादा वहां पर पाए जाते हैं। छत्तीसगढ़ पांच हजार पांच सौ इकसठ किलोमीटर स्क्वायर, इतने क्षेत्रफल पर छत्तीसगढ़ में क्या है? वन है। चलिए अब यहां पर ये हो गया, आपको पता लग गया कि सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले राज्य कौन से हैं जहां पर वन है। तो सबसे पहला है मध्य प्रदेश, दूसरा है अरुणाचल प्रदेश। ये फिगर आप नहीं भी याद कर पाओ तो आप इनके नाम जरूर याद कर लीजिएगा कि मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश और छत्तीसगढ़। ठीक है, एक तो ये होगी इंडेक्स में कि सर्वाधिक वन कहां पर है। अब बात कर लेते हैं कि सर्वाधिक वन जो आवरण है उसका घनत्व वाले कौन कौन से राज्य हैं। अब मध्य प्रदेश तो बड़ा है, अब किसी भी तीन राज्य को मिलाकर एक अकेला राज्य बनेगा तो वहां पर तो ऑब्वियस सी बात है कि वन ज्यादा होंगे। लेकिन जो छोटे छोटे राज्य हैं उसमें भी बहुत ज्यादा वन है। तो हम बात कर रहे हैं अब घनत्व के अनुसार, यानी कि डेंसिटी के अनुसार। तो सबसे पहले वन आवरण में सबसे ज्यादा घनत्व वाला जो राज्य है वो है दोस्तों मिजोरम।
मिजोरम में 85.4 परसेंट इसके क्षेत्रफल पर वन ही वन है, यानी कि पूरा मिजोरम अगर 100 परसेंट है तो उसके 85 परसेंट पर क्या है, वन ही वन है, यानी कि चारों तरफ कहीं भी देख लो आप, आपको वन दिखाई देंगे, आपको पेड़ पौधे दिखाई देंगे, ठीक है। तो जंगल ही जंगल ज़्यादा है वहाँ पर, नॉर्मल जो वो है वो कम है, ठीक है। तो घनत्व के अनुसार मिजोरम में बहुत ज़्यादा वन है, 85 परसेंट क्षेत्रफल पर क्या है, वन ही वन है। उसके बाद आता है दोस्तों अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में क्या है कि 79.63 परसेंट क्षेत्रफल पर वन ही वन है, यानी कि अरुणाचल प्रदेश में भी बहुत सारे वन हैं। उसके बाद आता है मेघालय। मेघालय में है 76.33 परसेंट। इसका मतलब यह है कि 76 क्षेत्रफल पर, यानी कि एक तीन चौथाई तीन चौथाई क्षेत्रफल पर क्या है, जंगल ही जंगल है मिजोरम में और मिजो सॉरी मेघालय में। और मिजोरम में तो पूरा पिचासी परसेंट जंगल ही जंगल है। अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मेघालय, इन तीन नामों को आप याद कर लीजिए जो कि वन आवरण में घनत्व, सर्वाधिक घनत्व वाले राज्य हैं। कंफ्यूज नहीं होना है, सर्वाधिक वन कहां पर है, वनों का आवरण कहां पर है। उसके बाद है वनों में वृद्धि करने वाले राज्य। वृद्धि यानी कि उन्होंने कई सारे पेड़ लगा लगाकर या फिर कैसे भी उनका क्या है, जो वन, वनों की जो संख्या है वो ज्यादा बढ़ गई है। तो उसमें हम बात करेंगे तीसरे में, और तीसरे इंडेक्स में है सबसे पहले स्थान पर है कर्नाटक। कर्नाटक ने सबसे ज्यादा तरक्की करी है। कर्नाटक ने अभी दो साल में ही 2025 किलोमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल पर वन, वन लगा दिए हैं, ठीक है। तो सबसे ज्यादा जो तरक्की करी है वो किसने करी है, कर्नाटक ने। उसके बाद आता है दोस्तों आंध्र प्रदेश। कंफ्यूज मत होगा होइएगा, पहली दो इंडेक्स में अरुणाचल अरुणाचल प्रदेश है, तीसरी इंडेक्स में तरक्की करने वाला राज्य है आंध्र प्रदेश, यानी कि अपने वनों में जो वृद्धि करने वाला राज्य जो दूसरे स्थान पर है वो है दोस्तों आंध्र प्रदेश। 990 किलोमीटर स्क्वायर यानी कि 990 प्रति वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर क्या है, इसने अपने और ज्यादा वन बढ़ा लिए हैं। आगे बढ़ते हैं, केरल की तरफ चलते हैं। केरल ने भी 323 किलोमीटर स्क्वायर पर क्या है, अपने जंगल ही जंगल जो वन है वो बढ़ा लिए हैं। तो आप देख सकते हो तरक्की करने में हमेशा इंडिया में हमेशा जो राज्य आगे रहते हैं वो हमेशा साउथ के ही होते हैं, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, ठीक है। अभी देखिए आंध्र प्रदेश से संबंधित एक करंट अफेयर निकल के आई है कि आंध्र प्रदेश की तीन नई राजधानियां होंगी, पांच नए पांच राज्यपाल होंगे, तो वो सारी बातें हम करंट अफेयर में डिस्कस करेंगे। केवल तीन इंडेक्स आपको याद करनी है। सबसे ज्यादा जो वन वाला राज्य कौन सा है, मध्य प्रदेश, दूसरे स्थान पर है अरुणाचल प्रदेश, तीसरे स्थान पर है छत्तीसगढ़। सर्वाधिक वनों के आवरण का घनत्व कहां पर ज्यादा है, तो मध्य प्रदेश में, सॉरी मिजोरम में, अरुणाचल प्रदेश में और मेघालय में। सर्वाधिक अपने वनों क्षेत्र में जो वृद्धि करने वाले राज्य हैं वो कौन कौन से हैं, तो कर्नाटक पहले स्थान पर है, आंध्र प्रदेश दूसरे स्थान पर है, केरल तीसरे स्थान पर है।
ठीक है, तो ये इंडेक्स आपको याद कर लेनी है। इसके अलावा आपसे इंडिया की पूछेगा कि इंडिया में सबसे ज़्यादा, हमारे भारत में सबसे ज़्यादा जो वन है वो किस राज्य में है। फिर आपसे पूरे विश्व की भी तो पूछ सकता है कि पूरे विश्व में, पूरे विश्व में सर्वाधिक वन कहाँ पर हैं, कौन सा देश है। तो 2020 की रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जो देश है वो है दोस्तों सूरीनाम। सूरीनाम आप सर्च करिए और नीचे कमेंट्स करके बताइए किस महाद्वीप में आता है। ये एक देश का नाम है सूरीनाम, सूरीनाम, और सूरीनाम किस महाद्वीप में आता है नीचे कमेंट्स करके अपना आंसर जरूर बताइएगा। सूरीनाम एक ऐसा देश है जहां पर हर तरफ जंगल ही जंगल है। पूरे विश्व का सबसे नंबर वन कंट्री है जहां पर वनों की संख्या ज़्यादा है। तो ये बात भी आप याद रखेंगे। तो दोस्तों ये है फॉरेस्ट इंडेक्स और फॉरेस्ट रिपोर्ट जो 31 दिसंबर 2019 को प्रकाशित की गई थी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सा लेक्चर था और इससे संबंधित कई सारे प्रश्न हैं वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। अच्छा, नीचे कमेंट्स करके एक क्वेश्चन बताइए कि स्वच्छता की रिपोर्ट आई थी, स्वच्छ, स्वच्छता सर्वेक्षण की रिपोर्ट आई थी, तो उसमें इंडिया का कौन सा ऐसा शहर है जो सबसे ज़्यादा क्लीन है, सबसे ज़्यादा स्वच्छ है? बताइए नीचे कमेंट्स करके इंडिया का ऐसा कौन सा, भारत का ऐसा कौन सा शहर है जो स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में प्रथम स्थान पर रहा था। यानी कि बिल्कुल भी आपको गंदगी वहां पर देखने को नहीं मिलेगी, सड़कों पर कूड़ा कचरा आपको देखने को नहीं मिलेगा। और भी आप देखोगे उत्तर प्रदेश में ज़्यादा हालत ख़राब है, दिल्ली में भी हालत ख़राब है, लेकिन कई सारे ऐसे राज्य हैं जैसे मध्य प्रदेश एक राज्य है और गुजरात और कई सारे इनमें आप देखोगे अच्छे अच्छे शहरों में आप जाओगे तो वहाँ पर ना ही आपको सड़कों पर एक भी रैपर देखने को नहीं मिलेगा किसी भी, किसी भी तरह का, ठीक है, कोई गंदगी नहीं मिलती और टाइम टू टाइम सफाई होती रहती है। तो नीचे कमेंट्स करके बताना है कि भारत का ऐसा कौन सा शहर है जो स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में प्रथम स्थान पर रहा था, सबसे ज़्यादा नीट एंड क्लीन सिटी कौन सी है। चलिए नीचे कमेंट्स करके आंसर बता दीजिएगा और इसके प्रश्न मैं आपसे अगली वीडियो में डिस्कस करूंगा जिसमें मैं आपको वनों के बारे में डिस्कस करूंगा, क्योंकि वन क्या है, वन के प्रकार क्या है, सबसे ज़्यादा वन कहाँ पर है, किस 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 तरह की वन होती हैं, तो वो वीडियो अलग से रहेगी। ये थोड़ी सी इंडेक्स से संबंधित वीडियो थी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसको लाइक करना है, आपको शेयर करना है। पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।